ऊर्जा और शक्ति में अंतर। क्या अंतर है ऊर्जा और शक्ति में? ऊर्जा या energy जिसे हम कहते हैं, तो किसी भी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। मतलब अगर किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता है तो हम कहेंगे उसमें ऊर्जा है। जो भी वस्तु कार्य करती है तो क्या होता है? ऊर्जा की हानि होती है, और जिस वस्तु पर कार्य किया जाता है उसमें ऊर्जा की वृद्धि होती है। तो हम कहते हैं किसी वस्तु के कार्य करने की क्षमता को क्या कहते हैं? ऊर्जा कहते हैं। अब फिर शक्ति क्या है? शक्ति है कार्य करने की दर। कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। देखिए यहां क्या लिखा था? कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कहते हैं। यहां क्या लिखा है? कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। जैसे एक अगर कोई शक्तिशाली आदमी हुआ तो वो कार्य को कम शक्तिशाली व्यक्ति की तुलना में क्या करेगा? कम समय में पूरा कर लेगा ना। मतलब उसकी शक्ति क्या है? ज़्यादा है, क्योंकि वो कम समय ले रहा है। जैसे मान लीजिए एक अगर शक्तिशाली वाहन हुआ तो वो कम शक्तिशाली वाहन की अपेक्षा क्या होगा? किसी भी यात्रा को कम समय में पूरी कर लेगा। तो ये जो कार्य करने की दर है, इसे हम क्या कहते हैं? शक्ति कहते हैं। दूसरी बात यह है कि जो ऊर्जा है उसका एसआई पद्धति में मात्रक जूल है। जो कार्य का मात्रक है वही ऊर्जा का है, क्योंकि कार्य करने की क्षमता को ऊर्जा कह रहे हैं। तो कार्य का जो ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? जूल है। जबकि शक्ति क्या है? शक्ति कार्य करने की दर है, मतलब कार्य बटे समय है। तो कार्य का जूल हुआ और समय का सेकंड, तो जूल प्रति सेकंड, और जूल प्रति सेकंड को हम बोलते हैं वाट। तो कार्य का एसआई मात्रक है वाट। ठीक है, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? जूल, और कार्य का एसआई मात्रक क्या है? वाट है। तीसरी जो बात है वो पहली बात से निकली हुई है, यहां कहीं भी समय का उल्लेख नहीं है, मतलब इसमें समय का महत्व नहीं है ऊर्जा में। ठीक है, लेकिन शक्ति में क्या है? वो कार्य करने की दर है, मतलब वो कार्य बटे समय है, तो इसमें समय का क्या है? महत्व है। तो ये आप याद रखिएगा कि इसमें समय का महत्व है, क्योंकि शक्ति जो है वो कार्य करने की दर है, अर्थात शक्ति बराबर कार्य बटे समय होता है, तो इसमें समय का महत्व है। चौथी जो बात है वो ये है कि कोई भी वस्तु जिसमें ऊर्जा है वो कार्य कर सकती है। किसी भी वस्तु में जिसमें ऊर्जा है वो क्या है? कार्य कर सकती है, जबकि ऊर्जा रूपांतरण की दर को हम कहते हैं शक्ति। तो शक्ति क्या है? ऊर्जा रूपांतरण की दर है। तो कक्षा नवीं के बच्चे ये अंतर लिख लीजिएगा, और अगर इलेवेंथ के स्टूडेंट हो तो फिर ये वाला अंतर आप आ, लिख सकेंगे आ, तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि इलेवेंथ में विमीय सूत्र भी आ जाते हैं। तो कार्य का जो विमीय सूत्र है वो है M L square T minus two, ठीक है, और जो शक्ति का विमीय सूत्र है वो है M L square T minus three. तो ये माइनस टू और माइनस थ्री है, यहाँ टी की घात का फर्क पड़ेगा, क्योंकि ये एक्चुअली जो कार्य का विमीय सूत्र है वही ऊर्जा का है, और यहाँ कार्य बटे समय है, तो एक समय नीचे आने से एक टी नीचे आता है जो ऊपर जाकर टी की पावर माइनस थ्री बन जाता है। तो ये चार अंतर आप लिख सकते हैं, आप इनमें से इन पांच अंतर है, कोई भी चार आप इसमें से एग्जाम में लिख दीजिएगा।
फिर उसके बाद में एक बहुत महत्वपूर्ण बात मैं बताता हूँ कि जो किलोवाट आवर देखिए यहाँ लिखा है वन के डब्ल्यू एच, एक किलोवाट घंटा, उसको अब एक यूनिट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एक यूनिट। और ये ऊर्जा का क्या है, एक बड़ा मात्रक है, और इसकी वैल्यू होती है three point six into ten to the power six joule. याद रखिएगा कितनी होती है, तीन दशमलव छः गुणा दस की घात छः जूल। एक किलोवाट घंटा एक यूनिट कहलाती है। और अब देखिए यहाँ पर एक किलोवाट शब्द आता है तो कहीं आप इसमें मत भ्रम में मत पड़ जाइएगा कि ये शक्ति का मात्रक है, एक्चुअली ऊर्जा का बड़ा मात्रक है किलोवाट घंटा के डब्ल्यू एच, इसको एक यूनिट भी कहते हैं, और इसकी वैल्यू है three point six into ten to the power six joule. जबकि अगर आप इधर देखें तो शक्ति में आप देखें कि शक्ति का एक मात्रक होता है अश्व शक्ति, हार्स पावर, और इसकी वैल्यू होती है सात सौ छियालीस वाट। तो अश्व शक्ति किसका मात्रक है? शक्ति का मात्रक है, और मान कितना है उसका? मान याद रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव में बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न रहता है, सात सौ छियालीस वाट। ठीक है, तो ये हमारे ऊर्जा और शक्ति में बेसिकली अंतर है, और ये ध्यान रखिएगा कि दोनों ही कौन सी राशियां हैं, अदिश राशियां हैं, इसलिए ये अंतर में नहीं लिखा जा सकता है बिंदु। तो ऊर्जा और शक्ति में ये अंतर आप अवश्य याद करें। धन्यवाद।